नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि शिक्षा प्रतिदिन महँगी होती जा रही है। एक आम मध्यवर्गीय भारतीय की पहुँच से एक गुणवत्ता परक शिक्षा बाहर होती जा रही है। वो चाहता है कि अपने बच्चों को अच्छे से अच्छे स्कूल में पढ़ाएँ, परंतु इस बढ़ती हुई फीस पर कोई भी लगाम नहीं लगा पा रहा है। ऊपर से ये कोरोना की महामारी जो एक नए तरीके की समस्या खड़ी कर रही है। कभी बच्चे स्कूल जा नहीं पा रहे हैं तो कभी ऑनलाइन में जो रिजल्ट आने चाहिए वैसी शिक्षा हो नहीं पा रही है। इन सभी समस्याओं के बीच में आशा की किरण बनकर आती है केंद्रीय विद्यालय, जो कि गुणवत्ता परक शिक्षा को बहुत ही किफायती दरों पर उपलब्ध कराती है। इसी कारण से हर वर्ष, प्रत्येक वर्ष केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन को लेकर सभी की जिज्ञासा रहती है। वैसे तो ये एडमिशन मार्च के पहले सप्ताह में आरंभ हो जाते हैं, परंतु पिछले साल से ये विलंब हो रहे हैं और इनके बारे में कोई भी सटीक जानकारी नहीं मिल रही है। परंतु अब हमारा इस साल का Kendriya Vidyalaya Admission Series शुरू हो रहा है। अब जबकि हमारा ये सीरीज शुरू हो रहा है तो ये इस बात का संकेत है कि जरूर केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन को लेकर कोई बड़ी हलचल हुई है। जी हाँ, हम आपके सामने बिल्कुल सटीक और प्रामाणिक जानकारी लेकर आते हैं केंद्रीय विद्यालय एडमिशन को लेकर के। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को अंत तक देखना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इस वीडियो के अंत में हम आपको बताएँगे एडमिशन को लेकर कैसे आप अपडेट रहेंगे, उसके बारे में एक बड़ी अच्छी सी टिप। तो आइए हम आज के अपने वीडियो के विषय को बता देते हैं। चूंकि एडमिशन को लेकर कुछ हलचल तो जरूर हुई है, लेकिन अभी भी कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। इस कारण से नोटिफिकेशन को लेकर के हवाबाजी करना ये हमारी फितरत में नहीं है। तो हम आपके सामने आज बताने जा रहे हैं कि केंद्रीय विद्यालय में कितने प्रकार के फी एग्जम्पशन दिए जाते हैं। ये जानकारी छोटी जरूर है मगर बहुत ही महत्वपूर्ण है और एडमिशन लेने से पहले आप सबको इस बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए ताकि एडमिशन लेते वक्त आप सही फी एग्जम्पशन का लाभ ले पाएं। तो आइए शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को। तो जो हमारी पहली कैटेगरी है वो है सिंगल गर्ल चाइल्ड, जिसको कि क्लास वन से ट्वेल्थ तक के लिए एग्जेम्पशन मिलता है फ्रॉम द ट्यूशन फीस, लेकिन एग्जेम्पशन नहीं मिलता है from the computer fees and VVN contribution.
अगली कैटेगरी है students belonging to SC ST categories. ये भी एग्जेम्प्ट होते हैं from the tuition fees but not from computer और वीवीएन फीस। अब इसमें से जो भी पेरेंट्स, जो भी अभिभावक कंप्यूटर फीस, ट्यूशन फीस और वीवीएन का अंतर नहीं समझ पा रहे हैं, वो हमारे पहले बनाए गए वीडियोस को स्क्रॉल करें, देखें, आपको वीडियो मिल जाएगा जिसमें किसे बड़े डिटेल में समझाया गया है। चिल्ड्रन ऑफ केवीएस एम्प्लॉयज, ये भी एग्जेम्प्ट होते हैं ट्यूशन फीस से, not exempted from the computer fees and VVN contribution. Children of officers, armed forces, paramilitary forces personnel killed और ड्यूरिंग द हॉस्टिलिटीज, ये भी एग्जेम्प्ट होते हैं from the tuition fees, not from the computer fees, लेकिन वीवीएन कंट्रीब्यूशन से भी ये एग्जेम्प्टेड होते हैं। Children of parents who have below poverty, children of parents who have below poverty line card, BPL card जिसे हम बोलते हैं शॉर्ट में, exempted from tuition fees, exempted from VVN contribution but not from the computer fees. Disabled students exempted from tuition fees, exempted from VVN contribution but not from the computer fees. Students who require emergency assistance exemption of the VVN for one academic session. इसके अलावा आरटी एग्जेम्पशन भी मिलता है स्टूडेंट्स को। आरटी के बारे में डिटेल डिस्कशन हमारे पहले के वीडियोस में किया जा चुका है। आपसे आग्रह है कि स्क्रॉल करके उस वीडियो पर जाइए और उसे देखिए। आशा करता हूं आप हमारी आज की दी हुई जानकारी का सदुपयोग करेंगे और अपने लाभ के लिए सही एग्जेम्पशन कैटेगरी का इस्तेमाल करेंगे। धन्यवाद। दोस्तों, मुझे मालूम है कि आप Kendriya Vidyalaya में एडमिशन को लेकर बहुत परेशान रहते हैं। इस समस्या का हमारे पास एक समाधान है, हमारा ऐप सीबीएसई शाला। इस ऐप को डाउनलोड करिए और Kendriya Vidyalaya के साथ साथ अन्य सभी स्कूल और कॉलेजेस में एडमिशन्स की जानकारी को घर बैठे अपनी उंगलियों की टिप से हासिल करिए। इस ऐप का डाउनलोड लिंक हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है। यहाँ पर सिर्फ आप एडमिशन ही नहीं बल्कि notes, videos, lectures, question papers और यहाँ तक कि प्रैक्टिस पेपर्स भी पा सकते हैं।